Hello friend, welcome to my channel. गले का डिज़ाइन बनाने के लिए साढ़े ग्यारह इंच लंबा हमने बकरम लिया है। बकरम की चौड़ाई ग्यारह इंच है। बीच में से बकरम को फोल्ड करके यहाँ पर हम तीन इंच आठ पॉइंट की चौड़ाई नाप कर टिक लगाएँगे। अब हम लंबाई नाप लेंगे। तो ये देखिए, लंबाई हमने साढ़े नौ इंच ली है। स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को हम लाइन अप कर लेंगे। ये हमारा बैक नेक का गले का डिज़ाइन है। यहाँ पर तीन इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे और तिरछी में ऐसे लाइन अप कर लेंगे। अब हमें कंगन या चूड़ी लेना है। इसे हम पहले यहाँ पर ऐसे लगाएँगे। और ये देखिए, हमें हाफ गोल शेप के पैटर्न में तीन डिज़ाइन को लाइन अप करना है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी लाइन अप करना है। यहाँ से हम डिज़ाइन को, ये देखिए, लाइन के अंदर में हल्का सा गोल शेप लेंगे। अब यहाँ किनारे की साइड में डिज़ाइन के थोड़ी सी दूरी पे हमें ऐसे लाइन अप करना है। फिर यहाँ पर भी लाइन अप कर लेंगे। ये देखिए ऐसे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। ये हमारा बैक नेक का डिज़ाइन है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए, हमने डिज़ाइन की कटिंग कर ली है। इसे इस्त्री की सहायता से हम कपड़े पे चिपका लेंगे। डिज़ाइन को कपड़े पे चिपकाने के बाद यहाँ से हल्का हल्का कपड़े को हमें दोनों साइड से कट कर लेना है। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। आप इस डिज़ाइन को सूट में और ब्लाउज में दोनों में बना सकती हैं। तो ये देखिए, सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें सूट का कपड़ा लेना है। सूट के कपड़े में गले की डिज़ाइन को यहाँ पर लगाएँगे और इसके बीच में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हम यहाँ से सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद सिलाई के हल्के से बगल में हमें एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ से कट करना है। ध्यान रहे आपकी सिलाई कटनी होनी चाहिए। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लिया है।
अब हमें डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करना है। सबसे पहले कपड़े को ऐसे उल्टा करेंगे, फिर यहाँ से डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करेंगे। डिज़ाइन को सीधा करने के बाद इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम डिज़ाइन को अच्छे से इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने पे आगे की साइड से आपका डिज़ाइन परफेक्ट शेप में ये देखिए ऐसे बैठ जाएगा। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। इस कपड़े की चौड़ाई दो इंच है। दोनों साइड से कपड़े को फोल्ड करके हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चलाएँगे। तो ये देखिए, सिलाई चलाते हुए हमने एक लंबी सी चौड़ी पट्टी तैयार कर ली है। अब हम धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद आठ इंच की लंबाई नापकर चौड़ी पट्टी को कट करेंगे। सेम साइज़ का हमें चार ऐसी चौड़ी पट्टी की कटिंग कर लेनी है। चार चौड़ी पट्टी की कटिंग करने के बाद अब हम गले का डिज़ाइन लेंगे। गले की डिज़ाइन में हम चौड़ी पट्टी को ये देखिए ऐसे ज्वाइंट करेंगे। यहाँ से ऐसे लगाना है आपको। बिल्कुल इसी शेप में हम सुई धागा की मदद से चौड़ी पट्टी को डिज़ाइन में ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हमें तीन इंच की लंबाई नापकर आठ चौड़ी पट्टी की ऐसे कटिंग कर लेनी है। चौड़ी पट्टी के बीच में हम धागे की मदद से ऐसे चूनट बनाएँगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से सारे चौड़ी पट्टी के बीच में हमें चूनट बना लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने सारे चौड़ी पट्टी में चूनट बना ली है। अब हमें दो दो चौड़ी पट्टी को ऐसे ज्वाइंट करना है। ये देखिए, ऐसे ज्वाइंट करते हुए हमें चार ऐसी डिज़ाइन बना लेनी है। इन चारों डिज़ाइन को ज्वाइंट करने के बाद अब ये देखिए, गले की डिज़ाइन में हम इसे ऐसे लगाएँगे। यहाँ अंदर की तरफ़ डिज़ाइन को ऐसे लगाएँगे और चारों तरफ़ से ऐसे फोल्ड करके इसे सुई धागा की मदद से लॉक कर लेंगे। चूनट वाले चारों फ्लावर को हमें गले की डिज़ाइन में ऐसे ज्वाइंट कर लेना है। ये देखिए, हमने चारों फ्लावर को ज्वाइंट कर लिया है। अब हम डिज़ाइन को सीधा करेंगे। आगे की साइड से हमारा डिज़ाइन ऐसे दिखेगा। डिज़ाइन में हमें बीच-बीच में ऐसे मोती लगा देना है। मोती लगाने के बाद ये देखिए हमारे डिज़ाइन का फाइनल लुक, जो कि बहुत ही प्यारा है। आप इस डिज़ाइन को blouse में भी बना सकते हैं और सूट में भी बना सकते हैं।